नमस्कार दोस्तों, हमेशा की तरह इस वीडियो में हम देखेंगे निफ्टी और बैंक निफ्टी के एनालिसिस, यानी आप लोग मंडे के दिन लाइव मार्केट में किस तरीके से ट्रेड कर सकते हैं, क्या आपका ट्रेडिंग प्लान रहने वाला है, डिटेल में एनालिसिस इस वीडियो में हम करने वाले हैं। साथ ही हम देखेंगे 5 इंट्राडे स्टॉक्स आपके लिए जो आप लोग मंडे के दिन लाइव मार्केट में ट्रेड करके प्रॉफिट जनरेट कर सकते हो। तो वीडियो में आगे बढ़ने से पहले चैनल पर आप लोग नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर लीजिएगा ताकि आने वाला नया वीडियो आप सबसे पहले देख सको। साथ ही हमारे telegram channel को आप लोग ज्वाइन करना चाहते हैं तो लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, डायरेक्टली जाके ज्वाइन कर सकते हैं। लाइव मार्केट में कोई भी ट्रेडिंग सेटअप रहता है वो हम आपके साथ में telegram channel पे शेयर करते रहते हैं। तो चलिए देखते हैं सबसे पहले nifty 50 इंडेक्स को और उसके बाद में बैंक निफ्टी और आपके लिए 5 इंट्राडे स्टॉक्स देखेंगे। सबसे पहले दोस्तों मैं आपको एक चीज़ बता दूं, मार्केट का जो सेंटीमेंट है वो फिलहाल बियरिश ट्रेंड का है। तो यदि आप लोग मार्केट के अगेंस्ट में कोई भी आपको ट्रेड करने का मौका मिलता है तो आप अपनी 50% क्वांटिटी के साथ में ट्रेड कीजिएगा, और यदि आप लोग मार्केट के सेंटीमेंट के साथ में ट्रेड कर रहे हैं तो आप अपने हिसाब से पोजीशन को बना के रख सकते हैं, क्योंकि मार्केट के सेंटीमेंट यानी मार्केट के ट्रेंड के साथ में अगर आप लोग चलोगे तो आपका पैसा भी जल्दी बनेगा और आपका पैसा है वो ज़्यादा बनेगा। इसीलिए मैं आपको सबसे पहले ये चीज़ आपको बता देता हूँ। इसके अलावा दोस्तों सबसे पहले हम बात करते हैं nifty 50 ने जो क्लोजिंग दी है 17,825 के समथिंग जो क्लोजिंग दी है। यदि मार्केट यहाँ पे फ्लैट ओपन होता है और ऊपर की साइड में जाता है तो ऊपर की साइड में आपको ज़्यादा स्पेस देखने को नहीं मिलेगा। यहाँ पे आपको कोई भी बाइंग एक्टिविटी प्रीवियस दिन आपको नहीं देखने को मिली है, तो इसकी वजह से मार्केट फ्लैट ओपन होने के बाद में थोड़ा बहुत ऊपर आता है इस जोन में और कोई भी आपको नेगेटिव कैंडल मिलती है तो आप लोग यहाँ पे डायरेक्टली पुट बाई करके छोटा सा ऊपर की साइड में स्टॉप लॉस एंटर करके और आप यहाँ पे ट्रेड में एंटर कर सकते हैं और आप लोग ज़्यादा यानी आप लोग ज़्यादा टारगेट है वो ले सकते हैं नीचे की साइड में। इसके अलावा दोस्तों मार्केट यहाँ पे 17,962 या फिर 17,840 इसके बीच में यहाँ कहीं मार्केट ओपन होता है तो आपको थोड़ी देर के लिए वेट करना है, या फिर आप लोग अग्रेसिव जाना चाहते हैं तो आप लोग सेलिंग साइड के लिए जा सकते हैं। आपका रिस्क रहेगा लेकिन आपका प्रॉफिट होने का चांसेज है वो भी आपका ज़्यादा रहेगा। यदि आप लोगों को इस जोन में मार्केट में ओपनिंग देखने को मिलती है तो आप लोग डायरेक्टली पुट साइड के लिए जा सकते हैं। छोटा मोटा आपका रिस्क रहने वाला है, मैं आपको इसमें पहले ही बता देता हूं। जैसे ही मार्केट यहाँ पे बीच में ओपन होता है नीचे की साइड में आज का जो भी प्रीवियस दिन का लो है इसको ब्रेकआउट करता है तो आप लोग सिंपली अच्छी खासी क्वांटिटी के साथ में ट्रेड कर सकते हैं और आपका जो नीचे की साइड में अल्टीमेट टारगेट रहने वाला है वो है 17,725 का फर्स्ट टारगेट रहेगा और उसके बाद में 17,650 का आपका यहाँ पे टारगेट रहने वाला है। किसी भी रीजन से मार्केट यहाँ पे ज़्यादा बड़ा गैप अप या फिर ज़्यादा बड़ा गैप डाउन ओपन होता है तो आप लोग सिंपली लाइव मार्केट में जो भी प्राइस एक्शन बनता है उसके हिसाब से ट्रेड कीजिएगा, या फिर हम लोग telegram channel पर इसके बारे में ज़रूर अपडेट करेंगे। सिंपली दोस्तों मार्केट गैप अप ओपन होता है, 17,725 के समथिंग ओपन होता है, जो एक प्रीवियस सपोर्ट जोन है। यहाँ पे मार्केट ओपन होता है तो हो सकता है मार्केट प्रीवियस लो को टच करने के लिए ऊपर की साइड में जा सकता है। थोड़ा सा आपको यहाँ पे ऊपर की साइड में बाइंग मोमेंटम देखने को मिल सकता है। तो यहाँ पे ओपन होता है तो ऊपर की साइड में आप लोगों का जो टारगेट है वो प्रीवियस लो यहाँ तक आप लोग टारगेट रख सकते हैं। यदि मार्केट फ्लो में ऊपर निकलता है तो आप लोग थोड़ा बड़ा टारगेट भी लेके चल सकते हैं, या फिर आप लोगों को यहाँ पे ओपनिंग होने के बाद में प्रीवियस लो तक आप लोग टारगेट रख सकते हैं, फिर से आपको यहाँ पे सेलिंग देखने को मिल सकती है। तो आप लोग इसके लिए ज़रूर ध्यान रखिएगा। इसके अलावा दोस्तों मार्केट यदि ऊपर की साइड में गैप अप ओपनिंग मिलती है, जो एक पहले जो मैंने आपको बताया था 17,962 का मैंने प्रीवियस वीडियो में आपको एक सपोर्ट जोन बताया था, जो आपको एक सपोर्ट जोन बताया था प्रीवियस वीडियो में, जहां से मार्केट ने यहां पे ओपनिंग दी और आपका जो टारगेट है दोस्तों वो प्रीवियस लो तक रहा था। तो इस तरीके से आप लोग यहाँ पे कर सकते हैं, गैप डाउन ओपन होती है तो। इसके अलावा गैप अप ओपन होता है, यदि इस जोन में ओपन होता है 18,040 से लेके और 17,962 के बीच में मार्केट ओपन होता है तो आप लोगों को पता है दोस्तों यहाँ पे भी अच्छी खासी ऑलरेडी यहाँ पे सप्लाई जोन है, सेलिंग हुई है यहाँ पे, तो आपको फिर से इसी जोन में सेलिंग देखने को मिल सकती है। यदि मार्केट यहाँ पे ओपन होता है तो आप लोग यहाँ पे छोटा सा रिस्क लेके और आप लोग पुट साइड के लिए नीचे की साइड में ट्रेड कर सकते हैं। और यदि यहाँ पे मार्केट ओपन होता है, इस जोन में मार्केट ओपन होता है तो आप लोग यहाँ पे मार्केट ओपन होता है तो आप लोग बड़ा टारगेट इस जोन तक आप लोग टारगेट है वो ले सकते हैं 17,824 तक। तो सिंपल आपको यहाँ पे इस चीज़ के लिए ध्यान में रखना है। किसी भी रीज़न से मार्केट ऊपर जाने की कोशिश करेगा तो दोस्तों ऑलरेडी यहाँ पे एक बियरिश मोमेंटम है और ऑलरेडी यहाँ पे सप्लाई जोन है, अच्छी खासी यहाँ पे सप्लाई हो चुकी है। तो मार्केट को या तो ऊपर जाना है तो मार्केट फ्लो में अच्छी खासी वॉल्यूम के साथ में ऊपर जाएगा, या फिर मार्केट ऊपर जाएगा तो जो भी ऊपर की साइड में रेजिस्टेंस जोन है, जैसे कि 17,962 है, तो इस जोन के आसपास में आने के बाद में एक रेंज ज़रूर बनाएगा। रेंज बनाने के बाद में ब्रेकआउट करता है तो आप लोग ऊपर की साइड में ट्रेड कर सकते हैं। जैसे कि मार्केट गैप अप ओपन होता है, ऊपर की साइड में जाना है तो यहाँ पे एक रेजिस्टेंस जोन है, ऊपर की साइड में यहाँ पे थोड़ी देर के लिए रेंज बनाएगा यानी टाइम बिताएगा, उसके बाद में ब्रेकआउट करता है तो आप लोगों को अच्छा खासा मोमेंटम देखने को मिल सकता है। तो फिलहाल दोस्तों ये एक सप्लाई जोन है, यहाँ पे कोई भी बाइंग एक्टिविटी फिलहाल आपको नहीं देखने को मिली है। तो हम यहाँ पे ट्रेड के लिए प्लान करेंगे, वो पुट साइड के लिए ही प्लान करने वाले हैं। इसके अलावा ज़्यादा बड़ा गैप अप या फिर गैप डाउन होने पे हम लोग लाइव मार्केट में जो भी प्राइस एक्शन बनेगा उसके हिसाब से ट्रेड करने वाले हैं। चलिए हम देख लेते हैं एक बार बैंक निफ्टी की एनालिसिस कि इसमें हमारा ट्रेडिंग सेटअप और ट्रेडिंग प्लान है वो किस तरीके से रहने वाला है। सिंपली दोस्तों आपने फ्राइडे के दिन देखा मार्केट में कि ज़्यादा आपको यहाँ पे मोमेंटम नहीं देखने को मिला। ऑलरेडी हमने जो 42,000 42,000 का हमने आपको एक सपोर्ट जोन प्रोवाइड किया था कि यहाँ पे ऑलरेडी प्रीवियस दिनों में बाइंग एक्टिविटी देखी गई है, तो यहाँ पे फिर से आपको सपोर्ट पे आपको बाइंग एक्टिविटी देखने को मिल सकती है। और ऊपर की साइड में जो प्रीवियस लो था यहाँ तक आपको यहाँ पे टारगेट है वो देखने को मिला, 42,231 के समथिंग आपका टारगेट है वो देखने को मिला। तो वहीं से आपको फिर से सेलिंग देखने को मिली है। इसके अलावा दोस्तों मार्केट कल के दिन यदि फ्लैट ओपन होता है, थोड़ा बहुत अपसाइड जा सकता है, तो आप लोग 42,000 यानी 42,000 जो हमारा प्रीवियस सपोर्ट जोन था यहाँ पे मार्केट आता है तो फिर से आप लोग सेलिंग साइड के लिए प्लान कर सकते हैं। आपका अच्छा खासा टारगेट है वो नीचे की साइड में मिल सकता है। या फिर दोस्तों यदि किसी भी कारण से मार्केट इसी रेंज में ओपन होता है 42,000 से लेके और आप लोगों को 41,700 के बीच में यहाँ पे मार्केट कहीं पे भी ओपन होता है और यदि आपको नेगेटिव साइन देखने को मिलता है तो सिंपली आप लोग नीचे की साइड में ट्रेड कर सकते हैं। या फिर आप लोग सेफ जाना चाहते हैं तो जो भी मार्केट का आज के दिन का लो है, प्रीवियस जो भी लो है, इसके नीचे को ब्रेक करता है यहाँ पे, तो फिर से आप लोग यहाँ पे ट्रेड में एंटर कर सकते हैं। और आपका जो टारगेट रहने वाला है दोस्तों वो आपका रहेगा 41,316 का और आप लोग 41,500, ये दोनों टारगेट आप लोग अपने माइंड में रख सकते हैं। और मार्केट यदि गैप अप ओपन होता है, ऊपर की साइड में इस जोन में ओपन होता है, 42,230 पे मार्केट ओपन होता है, तो यदि मार्केट जैसे ही नेगेटिव साइन दिखाता है आप लोग सिंपली पुट बाय कर लीजिएगा। छोटा सा आपको स्टॉप लॉस एंटर करना है क्योंकि ऑलरेडी इस कैंडल में देखोगे 42,000 पे मार्केट ओपन हुआ, ऊपर की साइड में गया और इतनी अच्छी दोस्तों सेलिंग आई है कि मार्केट में आप यहाँ पे देख सकते हैं 15 मिनट की कैंडल है वो आपको एक विक नज़र आ रही है, छोटी सी बॉडी है वो यहाँ पे विक नज़र आ रही है। तो इसकी वजह से मार्केट यहाँ पे इस जोन में जैसे ही आएगा 42,230, तो एक अच्छा खासा सप्लाई जोन है, यहाँ से आपको फिर से अच्छी खासी सेलिंग देखने को मिल सकती है। यहाँ पे ओपन होता है तो आप लोग यहाँ पे छोटा सा रिस्क लेके और बड़ा टारगेट 41,666 या फिर 41,700 का टारगेट आप लोग यहाँ पे लेके चल सकते हैं। और किसी भी रीजन से दोस्तों मैंने आपको बताया कि गैप डाउन ओपन होता है तो आप लोगों को ऊपर की साइड के लिए रेडी रहना है। जो भी लो है मार्केट का यहाँ पे मार्केट टच करने के लिए आ सकता है। और यदि मार्केट यहाँ पे ओपन होएगा इस रेंज में तो फिर से मार्केट इस जोन में यहाँ पे ब्रेक करेगा, यहाँ पे इस लो को, और उसके बाद में अपना ट्रेंड है वो नीचे की साइड में यहाँ पे कंटिन्यू रहेगा। इसके अलावा दोस्तों कोई भी प्राइस एक्शन के साथ में ट्रेडिंग सेटअप बनेगा वो हम आपके साथ में telegram channel पे जरूर शेयर करेंगे। तो ये दोस्तों निफ्टी और बैंक निफ्टी की सिंपल सी एनालिसिस। मैं आपको एक चीज़ बता दूं दोस्तों जो आपके लिए सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहेगी, आपको हमेशा बाइंग और सेलिंग जोन ये चीज़ें आपको ध्यान में रखना होगा। जैसे कि आपको एक चीज़ दिखाऊं यहाँ पे मैं, ये जो जोन है ये यहाँ से बाइंग एक्टिविटी हुई है, मार्केट ऊपर गया है, तो यदि इसी जोन में यहाँ पे इसी जोन में मार्केट ओपन होता है तो ज़्यादा चांसेस रहेंगे कि मार्केट के गिरने के चांसेस है वो ज़्यादा रहेंगे, क्योंकि दोस्तों यहाँ पे ऑलरेडी यहाँ पे एक सेलिंग एक्टिविटी हुई है तो वहाँ पे मार्केट है ओपन होता है तो आपको अच्छा खासा मोमेंटम नीचे की साइड में देखने को मिल सकता है। और यदि किसी भी रीजन से यहाँ पे नीचे मार्केट नहीं होता और ये जो जोन है यहाँ पे बाइंग एक्टिविटी हुई है तो यहाँ पे मार्केट ओपन होता तो थोड़ा बहुत आपको अपसाइड के लिए ट्रेंड देखने को मिल सकता था। ये जो कैंडल है बड़ी सी, यहाँ पे मार्केट में फिर से सप्लाई हुई यानी सेलिंग हुई है, तो मार्केट यहाँ पे ओपन होके और यहाँ तक आता और फिर आपको नीचे की साइड में सेलिंग देखने को मिल सकती थी। इसके लिए दोस्तों आपको हमेशा बाइंग और सेलिंग जोन यानी डिमांड और सप्लाई जोन है उनको आप लोग हमेशा जरूर ट्रैक कीजिएगा। तो ये है निफ्टी और बैंक निफ्टी की एनालिसिस। चलिए देख लेते हैं 5 बेस्ट इंट्राडे स्टॉक्स जिसे हम मंडे के दिन लाइव मार्केट में ट्रेड करने वाले हैं। सबसे पहला इंट्राडे स्टॉक है दोस्तों हिंडाल्को इंडस्ट्री का। मैंने आपके लिए जो भी इंट्राडे स्टॉक सेलेक्ट किया है वो यानी 1000 से नीचे के स्टॉक ही सेलेक्ट किए हैं, ज़्यादा हाई प्राइस के स्टॉक मैंने यहाँ पे सेलेक्ट नहीं किए। सबसे पहला इंट्राडे स्टॉक हमारा रहेगा दोस्तों हिंडाल्को इंडस्ट्री का। आप लोग इसे 1 आवर के टाइम फ्रेम में देखोगे तो आपको एक अच्छा खासा सपोर्ट जोन देखने को मिलेगा जो काफ़ी बार टेस्ट हो चुका है। ये सपोर्ट जोन काफ़ी बार टेस्ट हो चुका है, यहाँ पे भी हुआ है और यहाँ पे भी हुआ है और यहाँ पे भी हुआ है। जैसे ये सपोर्ट जोन कल के दिन ब्रेकडाउन होता है नीचे की साइड में तो आप लोग 428 के नीचे में सेल कर सकते हैं। आपका जो टारगेट रहने वाला है 420 रुपये का टारगेट आप लोग ऑलरेडी लेके चल सकते हैं। 420 ये एक ऑलरेडी यहाँ पे एक सपोर्ट जोन है, यहाँ तक आप लोग अपना टारगेट है वो लेके चल सकते हैं। इसके अलावा दोस्तों यदि हिंडाल्को इंडस्ट्री किसी भी रीजन से यहाँ पे गैप अप ओपन होता है तो यहाँ पे भी अच्छी खासी सेलिंग है, कोई भी आपको नेगेटिव कैंडल देखने को मिलती है तो आप लोग सेल कर सकते हैं। और जो हमारा ये एक सपोर्ट जोन है यहाँ तक आप लोग टारगेट है वो लेके चल सकते हैं। दोस्तों हमेशा आप लोग लॉजिक को सीखिएगा, लॉजिक सीखोगे तभी आपको हमेशा मार्केट में प्रॉफिट होगा। सेकंड इंट्राडे स्टॉक हमारा रहेगा दोस्तों आईटीसी का। आईटीसी में भी आप यहाँ पे देख सकते हैं दोस्तों नीचे की साइड में एक अच्छा खासा सपोर्ट जोन है और मार्केट ने यहाँ पे अच्छी खासी बियरिश ट्रेंड के बाद में मार्केट ने यहाँ पे थोड़ा बहुत पोज किया है। तो पोज करने के बाद में दोस्तों आपको एक अच्छा खासा सपोर्ट जोन देखने को मिल रहा है और यदि यहाँ से ये आईटीसी लिमिटेड इस सपोर्ट जोन को ब्रेकआउट करता है तो फिर से आपको एक नया नीचे की साइड में बियरिश ट्रेंड है वो जारी देखने को मिल सकता है। तो आप लोग 325 के नीचे में सेल कर सकते हैं और आपका जो टारगेट रहेगा वो आपका सिर्फ 2 रुपये का टारगेट इसमें रहने वाला है, 323 रुपये का। यदि मार्केट यहाँ पे ब्रेकडाउन करने के बाद में फ्लो में नीचे गिरता है तो आप लोग बड़ा टारगेट भी ले सकते हैं, या फिर मार्केट थोड़ा बहुत फंसता है तो आप लोग 323 पे यहाँ पे एग्जिट कर सकते हैं अपनी पोजीशन को। थर्ड इंट्राडे स्टॉक हमारा रहेगा दोस्तों JSW steel का। इसमें भी आपको एक अच्छा खासा व्यू देखने को मिल रहा है। ऑलरेडी मार्केट JSW stock है दोस्तों वो एक डाउन ट्रेंड का आपको यहाँ पे देखने को मिल रहा है। यहाँ पे आने के बाद में एक इस तरीके से आपको यहाँ पे एक छोटा सा यानी पुल बैक, यहाँ पे मार्केट ओपन हुआ, इस तरीके से आपको छोटा सा पुल बैक देखने को मिला है। तो यदि ये ट्रेंड लाइन मैंने बना रखी है, इस ट्रेंड लाइन को यहाँ पे ये ब्रेक करता है तो इस ट्रेंड लाइन के नीचे में आप लोग सेल कर सकते हैं और ये जो लो बनाया है इसके नीचे तक आप लोग यहाँ पे टारगेट लेके चल सकते हैं, क्योंकि यहाँ पे जिन्होंने बाई किया है नीचे की साइड में स्टॉप लॉस एंटर किया है तो उन सभी का स्टॉप लॉस यहाँ पे हिट हो जाएगा यदि आप लोग यहाँ पे नीचे की साइड में सेल करते हो तो। फोर्थ हमारा इंट्राडे स्टॉक रहेगा दोस्तों चोलामंडलम फाइनेंस लिमिटेड का। इसमें भी आपको एक सेम आईटीसी के तरीके का ही आपको नीचे की साइड में सपोर्ट जोन देखने को मिल रहा है और इसके नीचे में आप लोग यहाँ पे सेल कर सकते हैं। ये सपोर्ट आपको 2 से 3 बार टेस्ट हो चुका है। इसके नीचे में आप लोग सेल कर सकते हैं 694 की प्राइस पे और आपका जो टारगेट रहेगा 685 रुपये का आप लोग यहाँ पे टारगेट लेके चल सकते हैं, यानी आपको 5 से 8 रुपये का टारगेट आपको ईजिली आपको मिल सकता है। इसके अलावा दोस्तों हमारा लास्ट इंट्राडे स्टॉक रहेगा गोदरेज कंज्यूमर प्रोडक्ट्स लिमिटेड का। इसमें भी आपको सेम एक अच्छा खासा पैटर्न देखने को मिल रहा है। मार्केट ऑलरेडी यहाँ पे इसका प्राइस साइडवेज है, ये आप यहाँ पे देख सकते हैं। यदि ये नीचे की साइड में इस लो को ब्रेक करता है तो आप लोग नीचे की साइड में ट्रेड कर सकते हैं। 865 की प्राइस पे आप लोग सेल कर सकते हैं और आपका जो टारगेट रहेगा 855 रुपये का आप लोग यहाँ पे मैक्सिमम टारगेट है वो लेके चल सकते हैं। या फिर आप लोग बीच में मार्केट कहीं भी थोड़ी देर के लिए फंसता है तो आप लोग बीच में भी अपनी पोजीशन को एग्जिट कर सकते हैं। इसके अलावा दोस्तों ऊपर की साइड में भी आप लोगों के लिए एक बाइंग अपॉर्चुनिटी जरूर रहेगी दोस्तों, यानी आप लोग इसमें ऊपर की साइड में ये जो रेंज है यहाँ पे मार्केट ने जो क्लोजिंग दी है, यदि मार्केट फ्लैट ओपन होने के बाद में इसको ब्रेकआउट करता है तो आप लोग ऊपर की साइड में ट्रेड कर सकते हैं, बट आपको ऊपर की साइड में हाफ क्वांटिटी के साथ में ट्रेड करना है। और ऊपर की साइड में जो आपका टारगेट रहेगा ये आपका ऑलरेडी जो एक ऊपर की साइड में रेजिस्टेंस जोन है 884-85 के समथिंग आप लोग यहाँ पे टारगेट लेके चल सकते हैं। सो ये है दोस्तों 5 बेस्ट इंट्राडे स्टॉक्स और निफ्टी और बैंक निफ्टी की एनालिसिस। वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक करें और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। मिलते हैं फिर एक नए वीडियो के साथ में, तब तक के लिए जय हिंद। सीखते रहो, कमाते रहो और खुश रहो।